हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आ चैनल होम साइंस कक्षा आयम डॉक्टर शालू कर इस चैनल पर हम आप लोगों को होम साइंस के सभी सब्जेक्ट की बेसिक टो एडवांस नॉलेज देंगे और यह चैनल स्पेशली हिंदी मीडियम के स्टुडेंट्स को ध्यान में रकर डिजा किया गया है, so let's start our today's topic, sampling. Sampling क्या है, sampling जब एक researcher research करता है तो उसको कुछ निश्यत लोगों की जरूरत पड़ती है अपनी study को research करने के लिए, तो उस निश्यत लोगों को चुनने का जो तरीका है वो sampling कहलाता है, यानि कि एक बहुत बड़े area को represent जो करता है, उस representation के लिए जो कुछ लोगों को चुना जाता है, उन्हें sampling कहते हैं, जैसे कि देखें, इस diagram में भी clear है, that is your target population, और यह आपकी study population है, और इसमें से आपने कुछ निशित लोगों को चुना है, और यह sample जो है, यह आपका total target population को represent कर रहा है, sampling को कैसे समझ सकते हैं, यह एक छोटा है, लेकिन एक बहुत ही बड़े area को representate करता है, उसके अलावा जन संख्या के लिए जो अलग-अलग तरह से आकड़े इसमें आप इखटे कर सकते हैं, यह आपको sampling frame बनाने में help करता है, दूसरा, इसमें बहुत सारे ऐसे elements होते हैं, जो क population को select करते वक्त ध्यान में रखे जाते हैं, देखे जैसे population क्या है, population एक ऐसा बड़ा समू है, जहां पर बहुत सारे लोगों पर एक साथ study की जाती है, लेकिन आप बहुत सारे लोगों के साथ काम नहीं कर सकते, तो उसकी सिती में आपको target population रखी जाती है, और वो target population क्या कर है, आपके देखे, target population है, जैसे कि पिछले diagram में भी हमने समझा, उसके बाद accessible population है, जिससे आप बात कर सकते हैं, और उसमें से भी आपने एक sample चुना है, जो कि इन सारे लोगों को represent करेगा, उसके बाद आता है, sampling का purpose क्या है, sampling का purpose होता है, एक channelized तरीके से populations के साथ काम करके उ जो sampling करते वक्त हमें ध्यान रखने पड़ते हैं, सबसे पहले, तो हमारा target population क्या है, यानि कि किन लोगों के साथ हमें काम करना है, उसके बाद आप sample जो select करेंगे, sample जो framework होगा आपका, वो किन लोगों के साथ आपको उसमें से उन्हें चुनना है, उसके बाद आप sampling method साथ काम करने का सही तरीका होगा, आपका sample size क्या होगा, उसके बाद actual sample unit क्या होगी, और उसके बाद किस तरह से आप उस samples के साथ field work पे काम करेंगे, उसके बाद आता है types of sampling, देखें, basically sampling जो है, वो दो parameters पर मानी जाती है, probability sampling method और non-probability sampling method, probability sampling method के भी चार तरीके है, simple random, cluster sampling, systematic sampling and certified random sampling, उसके अलाबा non-probability sampling के भी चार तरीके है, convenience, judgment और purposes, snowball और quota sampling, यहाँ पर आज हम slide में सिर्फ probability sampling के बारे बे पढ़ेंगे, अब आता है, probability sampling क्या है, देखें, यह एक सबसे simplest तरीका है, sample को choose करने का, और इसमें बहुत ही कम समय लगता है, बहुत ही कम energy लगती है, और sample के पास, बता हर individual person of population के पास equal chances होते हैं, parameters में include करने के लिए, for example, अगर आपको 1000 लोगों में से कोई sample चुनना है, तो आपके पास हर, इसमें, हर 1000 में से हर एक बंदे के पास equal chance होता है, इस sampling में choose किये जाने का, जैस non-probability sampling क्या है, यह थोड़ा सा research है, अपनी choice के हिसाब से, इसमें randomly भी choose कर सकते है, prefixed भी होता है, fixed भी होता है कि आपको किन methods के थूप, किन particular elements के आपको sample अपना चुनना है, तो यह थोड़ा सा biasness भी इसमें दिखाई दी जा सकती है, अब यहां आता है probability sampling हमारे 4 तरह की होती है, सबसे पहले simple random sampling, systematic sampling, cluster sampling and certified random sampling, अब इनको एक एक करके स समझते हैं, simple random sampling क्या है, यह सबसे best तरीका है, सबसे कम time consuming वाला तरीका है, जिसमें हर individual person के पास equal chance होता है, चुने जाने का, यह सबसे simple और सबसे authentic माने जाने वाला method, that is for simple random sampling, for example, अगर आपको 500 employees में से, एक 10 या 12 लोगों की team बनानी है, तो उसमें क्या करते हैं, कि 500 लोगो को आपको चुनना है, हमने 10 चीट उठाई, और उन 10 में से, उन 500 में से, वो कोई भी 10 लोग हो सकते है, तो that means कि हर बंदे के पास equal opportunity है, चूस किये जाने की, उसके बाद आता है cluster sampling, यह cluster sampling जो है, दूसरा तरीका है, sample चुनने का, इसमें क्या किया जाता है, छोटे छोटे जो है, बाट दिये जाते हैं, demographic parameters के according, जैसे कि उनकी age, sex, location के according, तो उस इस्तिती में आपको हर area से छोटे-छोटे samples ले ले लेते हैं, तो हमारे जो survey है, जो feedback है, वो authentic होने की जादा गुंजाईश रहती है, पर example, जैसे अगर US government को यह पता करना है, कि उनके इहां पर पूरी US में कितने migrants रहते हैं, तो वो हर घर में जाकर तो नहीं कर सकते, तो वो क्या करेंगे, कि अपने जितने भी शेहर हैं, उनको अलग-अलग sections में distribute कर देंगे, जैसे California, Texas, Florida, Colorado, Hawaii, तो वहाँ पर क्या करेंगे, वो हर individual शेहर का data निकाल लेंगे, कि कितने migrants उनके किस शेहर में र अब यह क्या है, systematic sampling method क्या है, regular intervals के बाद, मतलब इसमें एक predefined आपकी location है, कि हर 10 लोगों में से, 10 के बाद आपको एक बंदा उठाना है, हर 10 के बाद आपको एक बंदा उठाना है, तो यह systematic sampling method है, कि इसमें proper system से ही काम चल रहा है, अगर आपकी sequence हर 10 के बाद 11 बंदा उठाना पड़ेगा, आपकी sampling size को चुनने के लिए, यह भी बहुत ही कम time consuming है, क्योंकि selected होता है, इसमें criteria, इसमें जैसे अगर आपने 5000 लोगों में से, 500 लोगों के population आपको निकालनी है, तो आप इसमें क्या करेंगे, 5000 लोगों में से, हर 500, हर 10 के बाद, एक एक बंदा उठाते चले जाएंगे, तो उसमें क्या होगा, आपके पाद, टोटल 500 लोग इखटे हो जाएंगे, जो की, एक systematic sampling method का तरीका है, उसके बाद आता है, stratified random sampling, अब यह जो है, थोड़ा सा researcher के, पास, predefined situations होती है, कि आपको, एक निशित समुह में से ही, अपनी population को उठाना पड़ेगा, जो की, एक छोटा सा area, जिसे छोटा सा समुह होता है, वो पूरे area को representative करता है, तो इसको stratified random sampling कहते हैं, उसमें से कुछ selected लोग ही उठाय जाते हैं, for example, अगर आपको एक area का annual income के according characteristics करना है, लोगों का कि इस area में कितने higher income group के लोग रहते हैं, कितने lower income group के और कितने middle income group के, तो आ income wise उन लोगों को अलग-अलग sections में distribute कर देंगे, और वहां से कुछ लोगों को particular हर area में से अपनी study के लिए उठा लेंगे, तो that is called systematic stratified sampling, ठीक है, thanks for watching, do like, share and subscribe our channel, bye bye